हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब? आशा करती हूँ आप सब अच्छे होंगे। फ्रेंड्स, एक नई वीडियो के साथ आपके सामने आई हूँ। ये सुंदर सा फ्लावर देख रहे हैं, इसी के बारे में आज हम बात करेंगे। इसका नाम है सनसेट वेल, मेटल लीफ और फ्लेमिंगो, और कहीं कहीं पर इसको जो कॉमन नेम होता है इसका nepal नरेश के नाम से भी जाना जाता है। बहुत ही सुंदर फ्लावर प्लांट है और इसकी मेडिसिनल वैल्यू भी है। देखिए कितने सुंदर फ्लावर आए हुए हैं ऑरेंज कलर के और येलो कलर के। येलो अगर सूख भी जाता है तो ऑरेंज कलर जो है काफ़ी दिनों तक बना रहता है इसमें, और एक बार जब फूल खिल जाता है तो बहुत दिनों तक बना रहता है। बहुत ही इजी ग्रोइंग प्लांट है, आप अपने घर में लाइए, कटिंग से भी ग्रो कर सकते हैं। देखिए इस तरह की छोटी सी कटिंग भी आप अगर लेते हैं तो बहुत जल्दी ग्रो कर जाती है। इसी तरह मिट्टी में दबा दीजिए आप और बहुत जल्दी ग्रो कर जाएगी और बहुत ज़्यादा डिवाइड होता है, बहुत जल्दी डिवाइड हो जाता है, बहुत सारी ब्रांचेज इसमें आ जाती हैं। बहुत ईजी ग्रोइंग है और ज़्यादा पानी से ये गल जाता है। इसकी मिट्टी को आपको नमी बनाए रखनी है, पर पानी भर के नहीं रखना है उसमें, इसलिए इसके जो होल होते हैं, ड्रेनेज जो होते हैं वो आप चेक करिए, ज़्यादा ड्रेनेज बनाइएगा नहीं तो इस तरह से ख़राब हो जाती हैं। इसको मेटेलिक टच भी बोला जाता है। देखिए इसकी पत्तियाँ कितनी खूबसूरत हैं, अगर आप टच करेंगे तो थोड़ी खुरदुरी सी लगती हैं, लेकिन बहुत ही अच्छी सुंदर पत्तियाँ होती हैं, शायद इसलिए इसको मेटेलिक टच बोला जाता है। सेमी शेड एरिया में रखने से इसमें कलर भी चेंज होता रहता है, बहुत ही सुंदर लगती हैं और बहुत इजी ग्रोइंग होता है। देखिए मेरी पत्तियाँ शायद ही ज़्यादा पानी से सूख गई क्योंकि बहुत बारिश हुई थी, तो उसके बाद तुरंत धूप हो गई है तो उसके कारण से ये पत्तियाँ जल गई हैं। तो मैंने बहुत छोटे से पॉट में इसको लगाया हुआ था। इसकी मेडिकल वैल्यू है, देखिए आप इस तरह से इसकी पत्ती को मसल के थोड़ी सी मसल लीजिए हाथ से, और अपने कहीं पर चोट लगी है या कुछ घाव है तो उस इसका रस जो है उसमें डाल दीजिए, बहुत जल्दी असर करेगा, बहुत जल्दी ठीक हो जाएगा। तो आप ये सब करके देखिए, इसलिए इसकी मेडिकल वैल्यू भी इसको मानते हैं, इसकी इस प्लांट की मेडिकल वैल्यू भी होती है। तो आप अपने घर में इसको ज़रूर ऐड कीजिएगा। बहुत ही सुंदर फ्लावर प्लांट है ये, समर का फ्लावरिंग प्लांट है, विंटर में ये डोरमेंसी में रहता है। इसको आप अगर लगाना चाहें तो आप मार्च में ले आएँ इसको, अप्रैल से इसमें मार्च लास्ट से अप्रैल में इसमें फ्लावरिंग शुरू हो जाती है। बहुत ही सुंदर फ्लावर आते हैं। मैंने तो दो कलर के देखे हैं, मेरे पास एक ही कलर है। इसके लिए आप मिट्टी वेलड्रिन बनाइएगा और गोबर की खाद एक बार डाल देंगे तो दोबारा देने की ज़रूरत भी नहीं पड़ेगी कंपोस्ट आपको। तो मैं भी स्टार्टिंग में एक छोटा सा पौधा लेके आई थी, देखिए डिवाइड होके कितने सारे बन गए हैं, बहुत ही ज़्यादा हो गए हैं मेरे पास में अभी। तो इस तरह से आप इसके बहुत Kam care में आप इससे बहुत अच्छे फूल ले सकते हैं। मेडिकल वैल्यू वाला प्लांट है और सीजनल है, तो उस एक बार अगर आपके गार्डन में आ जाता है तो आपको दोबारा लाने की ज़रूरत भी नहीं पड़ेगी, क्योंकि अगर जिस गमले में लगा हुआ है उसकी मिट्टी को आप अगर फेंकेंगे नहीं, जैसे ही अगर कम फ्लावरिंग होना शुरू होती है, ये, ये देखिए इस तरह से आपके गार्डन में ये कीड़ा जो है ये इस प्लांट को नुकसान करता है। मुझे भी नहीं पता था, अभी आज मैं शिफ्ट करने लगी जैसे ही पॉट से इसको, तो मैंने देखा तो मेरी पत्तियों को कुछ खाया जा रहा था, पत्तियाँ खा खा के गिर रही थी नीचे। देखिए इस तरह से मैं आपको दिखाती हूँ पत्तियाँ कहाँ खाई गई हैं। ये देखिए ऐसे मेरी पत्तियाँ ख़त्म हो रही थी तो मुझे समझ में नहीं आया। तो जब मैं शिफ्ट कर रही थी तो मैंने ध्यान दिया, स्प्रे तो मैंने किया था पर ऊपर से किया था, पीछे से नहीं किया था। तो भी आप भी चेक करिएगा अपने प्लांट को। तो इस तरह से इसमें एक कीड़ा लगता है, मिलीबग इसमें नहीं लगती है, तो ये कीड़ा इसको खाता है। मैंने छोटे से छोटे पॉट में इसको लगाया था। देखिए हमेशा आप अगर बड़े पॉट में लगाएंगे तो वहाँ भी चलेगा, छोटे पॉट में भी सर्वाइव करता है। तो ये बहुत ज़्यादा इसमें बंच ब्रांचेज आ गई हैं, तो मैं एक ही पॉट दे रही हूँ इसको, क्योंकि विंटर के लिए हमें पॉट बचा के रखने होते हैं। तो ये सीजनल प्लांट है, मैं इसको एक ही पॉट में इसकी सारी जो ब्रांचेज हैं उनको डाल रही हूँ, तो ये अच्छी फ्लावरिंग करेगा। अभी इसका टाइम है सितंबर, ये नवंबर तक आपको फ्लावरिंग देगा। उसके बाद आपको क्या करना है कि इसकी जो मिट्टी है गमले से उसको खाली नहीं करना है, उसी में रहने दीजिए, या फिर उसकी जो मिट्टी है आप कहीं नीचे रख दीजिए। आपके पास अगर जगह है तो नीचे मिट्टी में दबा दीजिए। जैसे ही अगले साल इसका सीजन आएगा, जैसे विंटर ख़त्म होती है मार्च के महीने में ही अपने आप ग्रोथ करने लग जाता है, फिर तब आप उसको पॉट में शिफ्ट कर दीजिए। तो मैं भी यही करती हूँ और ये तीन साल से मेरे पास इसी तरह बना हुआ है, इसलिए मैं आपको बोल रही हूँ कि एक बार लाएंगे तो आपको दोबारा लाने की ज़रूरत नहीं होगी। तो पानी से इसको थोड़ा बचाना है, पानी देना है, पर इसको ज़्यादा पानी भर के नहीं रखना है। इसके ड्रेनेज होल आपको चेक करने पड़ेंगे, थोड़े ड्रेनेज ज़्यादा बनाने पड़ेंगे। और अब जब आप इसको सेमी शेड एरिया में रखते हैं तो इसकी पत्तियाँ और भी शाइन करती हैं, कलर बदलती रहती हैं, बहुत ही सुंदर लगती हैं इसकी पत्तियाँ उस समय पे। तो आप देखिए बहुत इजी ग्रोइंग प्लांट है। आप एक बार लगा लेते हैं तो हमेशा रहता है, खाद की भी बहुत ज़्यादा ज़रूरत नहीं होती है। देखिए इतनी ज़्यादा इसमें डिवाइड होता है, ये बहुत जल्दी डिवाइड हो जाता है, तो आप हज़ारों प्लांट इससे बना सकते हैं। और बहुत ही सुंदर फ्लावरिंग होती है, एक बार खिलता है तो बंच में आता है। अभी देखिए मेरे कीड़े का अटैक हो गया था, इसलिए बहुत ज़्यादा कम फ्लावरिंग हुई है। तो अभी मैंने इसको देख लिया है, इसको दवा दे दी है, तो इसमें स्प्रे मार दिया है। उसके बाद इसमें अच्छी फ्लावरिंग होगी। और पॉट भी मैंने बड़ा चेंज कर दिया है, जो छोटे में लगा था ये तो बड़े में लगा हुआ है। तो इस तरह से आप अपने घर में लाइए, बहुत ईजी ग्रोइंग है। और आ, आ, समर के बाद इसको इस तरह से कहीं पर भी शिफ्ट कर दीजिए, अगले साल ये आ, फिर आप अपने आप ये आपके प्लांट आ जाएगा, इसको दोबारा लाने की ज़रूरत ही नहीं पड़ती है। तो जैसे ही अभी नवंबर में इसकी फ्लावरिंग कम होती है, आप इसको कहीं भी डाल दीजिए या किसी भी पॉट में रख दीजिए, बस उसकी मिट्टी को खाली ना करें, तो ये हमेशा आपके गार्डन में रहेगा और अपने आप ग्रो हो जाएगा अगले साल। बहुत Kam care mai chlta hai, बहुत कम खाद देनी है। मार्च के मंथ में आप ले आइए तो पूरे गर्मी और बरसात आपको फ्लावरिंग देगा। बहुत ही इजी ग्रोइंग प्लांट है, खाद भी कम चाहिए, पानी भी कम चाहिए, देख रेख कम चाहिए, मतलब तो बहुत इजी ग्रोइंग है। तो आप अपने घर में ऐड कर सकते हैं। कलर अगर आपको और भी कोई मिले तो आप ला सकते हैं। पत्तियां बहुत ही खूबसूरत होती हैं, अगर फ्लावर नहीं भी आते हो तो पत्तियां इतनी खूबसूरत हैं कि फ्लावर की कमी होने नहीं देते। फ्रेंड्स, वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिएगा, नए हैं तो सब्सक्राइब कीजिएगा। फिर नई वीडियो के साथ मिलूंगी, तब तक बाय बाय, thank you.